हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sujay Infotech में। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे मोबाइल से व्हाइट बोर्ड एनिमेशन वीडियो कैसे बनाएं। तो चलिए सीखते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने देखा, आज के इस वीडियो में हम लोग यही सीखने वाले हैं अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से व्हाइट बोर्ड एनिमेशन वीडियोज़ कैसे बनाएं। तो चलिए सीखते हैं। उसके पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अब तक भी आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिख रही सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी रेगुलर अपडेट मिलती रहे। चलिए सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको जाना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के काइन मास्टर में। आप हमारे इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। हम इस वीडियो में आपको ईजिली से ईजिली तरीका बताएंगे जिससे आप मात्र चार से पाँच मिनट के अंदर आसानी से व्हाइट बोर्ड एनिमेशन वीडियोज़ बहुत ही इंटरेक्टिव तरीके से बना पाएंगे। तो चलिए सीखते हैं। तो सिंपल काइन मास्टर में आने के बाद आपको इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर एम्प्टी प्रोजेक्ट में जानी है। एम्प्टी प्रोजेक्ट में जाने के बाद आपको मीडिया ब्राउजर में जाना है और यहाँ पर आपको बैकग्राउंड के रूप में व्हाइट बोर्ड के साथ साथ आप अपना फेवरेट कलर भी ले सकते हैं। फिलहाल हम आपको व्हाइट कलर पर लेकर के बता रहे हैं। तो चलिए हम यहाँ से जो व्हाइट कलर की बैकग्राउंड है उसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ से व्हाइट कलर का बैकग्राउंड सेलेक्ट किया। तो सिंपल आप देख सकते हैं इसका जो टाइमलाइन है वो फाइव पॉइंट नाइन सेकेंड्स है। तो आपको इस टाइमलाइन के साथ कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है। उसके बाद इस पर आपको जो भी टेक्स्ट ऐड करना है, एनिमेट करना है, वो सिंपल आप इस लेयर पर क्लिक करें। उसके बाद इस टेक्स्ट वाली ऑप्शन पर जाएं। टेक्स्ट पर जाने के बाद आप सबसे पहले अपना टेक्स्ट ऐड करें। जैसा कि हम यहाँ पर हमने पहले से कॉपी कर रखा था उसे हम यहाँ पेस्ट कर देते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं लिखा हुआ है हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sujay Infotech में। जैसा कि आपने इंट्रो में देखा था सेम वही तरीका से हम और उसी तरह आपको बनाना सिखा रहे हैं। पहले हमने बनाकर खुद सेटिस्फाइड हुआ, उसके बाद सोचा कि आपको वही तरीका बताएं। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपना फ़ॉन्ट सेलेक्ट करें, जो भी आपको फ़ॉन्ट अच्छा लगे वो आप अपना फेवरेट फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि हमने इस फ़ॉन्ट को अब की बार सेलेक्ट किया है, यहाँ से आप अपने मन पसंदीदा कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो चलिए हम इस ब्लू वाली कलर को ले लेते हैं। यहाँ से आपको जो इसके शेडो है उसे ऑफ कर देना है। उसके बाद सबसे पहले आपको इस टेक्स्ट को एडजस्ट कर लेना है आप अपने स्क्रीन पे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने कुछ इस तरीके से इसे एडजस्ट किया और सिंपल आपको थोड़ा टॉप में ले जानी है। उसके बाद आपको यहाँ एनिमेशन का एक ऑप्शन मिल जाता है। तो सिंपल आप एनिमेशन पर क्लिक करें और थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा जो कि है, हम आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करते हैं। आप देख सकते हैं वाइप राइट, इसको आपको सिलेक्ट करना है वाइप राइट इस एनिमेशन को। एनिमेशन को सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको टाइमलाइन दिख जाता है। तो सिंपल आपको टाइमलाइन में कुछ छेड़छाड़ नहीं, जितना थ्री पॉइंट जीरो है तो थ्री पॉइंट जीरो पर आपको ला करके सेट कर देना है।
इतना करने के बाद फिर से आपको इस लेयर पर, सॉरी, इस लेयर पर क्लिक करना है। लेयर पर क्लिक करने के बाद आपको जाना है मीडिया ब्राउज़र में और आपको बता दें कि इंटरनेट से आपको एक हैंड पीएनजी फॉर्मेट में डाउनलोड करना पड़ेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने ये हैंड डाउनलोड किया है, आप नेट से डाउनलोड कर सकते हैं। लिखिएगा हैंड पीएनजी तो आपके सामने आ जाएगा ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड में। अन्यथा हमने वीडियो बनाई है जिसमें आप सीख सकते हैं कि किसी फ़ोटो को ट्रांसपेरेंट कैसे करें, वो वीडियो आपको इस आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो सिंपल आपको हैंड को ले लेना है और इसकी जो साइज़ है उसे एडजस्ट कर लेना है जहाँ से टेक्स्ट स्टार्ट हो रही है। जैसा कि हम टाइमलाइन को थोड़ा आपको खिसका करके बता रहे हैं इस तरीके से, वहाँ पर आपको सबसे पहले ले जाना है। आप देख सकते हैं हमने यहाँ एडजस्ट कर दिया। उसके बाद फिर से आपको इस टाइमलाइन को थोड़ा नीचे ड्रैग करना है। ड्रैग करने के बाद यहाँ पर आपको एनिमेशन का एक ऑप्शन दिखने को मिल जाता है। ध्यान देने वाली बात यहीं पर है, सिंपल आप इस एनिमेशन वाली जो ऑप्शन है यानी जो की की तरह आइकन बना हुआ है डिलीट के ऊपर, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप पहले इसे ड्रैग करें और देखें कि आपका टेक्स्ट कहाँ एंड हो रहा है, एनिमेट होकर के कहाँ पे आपका टेक्स्ट एंड हो रहा है, जैसा कि हम आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं टेक्स्ट में स्वागत तक आ गया, उसके बाद आपका, उसके बाद इन्फोटेक में तक हो गया। तो सिंपल इतना तक आपको आ जाना है। उसके बाद आपको हैंड को टच करना है, कुछ इस तरीके से ड्रैग करके आपको लाना है जहाँ तक लिखा हुआ है मैं शब्द वहाँ तक। जैसा कि आप देख सकते हैं हम इसे अच्छे तरीके से आपको सीधा ड्रैग करना है या थोड़ा टेढ़ा हो गया, में तक लाना है। उसके बाद सिंपल आपको इस टिक मार्क पर क्लिक करना है। टिक मार्क पर क्लिक करने के बाद थोड़ा प्ले करके इसको देखते हैं तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से प्ले हो रहा है। उसके बाद सिंपल आपको इस जो हैंड वाली टाइमलाइन है इसको सेलेक्ट करना है और इसमें एक एनिमेशन देना है। ओवरऑल एनिमेशन में आपको जाना है सेकेंड वाली में और नीचे आपको स्क्रॉल करना है तो एक फ्लोटिंग नाम का एप्लीकेशन आप सॉरी एनिमेशन मिल जाएगा। आप देख सकते हैं फ्लोटिंग। तो सिंपल आपको इसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको हम फिर से प्ले करके दिखाते हैं, आपको सेम वही फीलिंग आएगी जैसा कि लगेगा हाथ से लिखा जा रहा है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आ रहा है, थोड़ा टेक्स्ट नीचे हो जा रहा है तो आप टेक्स्ट को इस तरीके से एडजस्ट भी कर सकते हैं जैसा कि हमने आपको यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। फिर से हम प्ले करके आपको एक बार दिखाते हैं। तो इस तरीके से आप एडजस्ट करें। उसके बाद सिंपल आप फिर से इस टाइमलाइन पर क्लिक करें और की वाली ऑप्शन पर क्लिक करें। जो हैंड हल्का सा दिख रही है उसको थोड़ा नीचे ड्रैग कर दें ताकि हैंड हाइट हो जाए और दिखने में अच्छा लगे। इस तरीके से आपका ये पहला जो लेटर है यानी कि जो लाइन है वो हो जाता है। अगर आप चाहते हैं सेकेंड तो सबसे पहले आप इस लेयर पर क्लिक करें और इसको कट आउट कर दें, जैसा कि हम यहाँ से ट्रिम कर दें, ट्रिम टू राइट। इतना करने के बाद सिंपल आपको फिर से इसी पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको डिलीट के ऊपर मिल जाता है, इस बार आप क्लिक करें और यहाँ पर capture frame and insert to right side वाली जो ऑप्शन है नीचे से सेकेंड, उस पर आप क्लिक करें।
इस पर क्लिक करने के बाद सिंपल आप इस लेयर पर क्लिक करें और यहाँ क्रॉप का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। सॉरी, पहले आपको इस लेयर को इस तरीके से ड्रैग करके लाना है यहाँ और फिर से इस लेयर पर क्लिक करना है, क्रॉप पर क्लिक करना है और इसको मिड में करके आपको सिंपल टिक कर देना है। इस तरीके से क्या हुआ कि आपका जो ये लेयर था उस पर ऐड होकर के पहले वाला टेक्स्ट आ जाएगा। उसके बाद फिर से अगर आप इस पर कोई टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं तो सिंपल आप इस लेयर वाले पर क्लिक करें, उसके बाद टेक्स्ट में जाएं और अपना टेक्स्ट ऐड करें, जैसा कि हम यहाँ से ऐड कर रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स मेरा हो गया, तो फिलहाल हम इसे पेस्ट किए हुए थे इसलिए डिलीट कर देते हैं। और यहाँ जो लिखा हुआ है व्हाइट बोर्ड एनिमेशन कैसे बनाएं उसको डिलीट कर देते हैं। और सिंपल आपको जो लिखा हुआ है आज की इस वीडियो में सीखेंगे इसको लेना है। उसके बाद आपको टेक्स्ट लेना है, जैसा कि हमने आपको पहले भी बता दिया है। चलिए हम इसको अब की बार दूसरा फॉन्ट लेकर के आपको सेलेक्ट करते हैं। यहाँ से आपको अपना कलर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से आपको थोड़ा शेडो ऑन ऑफ कर देना है और इसको अच्छे तरीके से आपको एडजस्ट कर लेना है अपने स्क्रीन पर, जैसा कि हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं। इस तरीके से आप एडजस्ट कर लें। उसके बाद एनिमेशन में जाएं और एनिमेशन में जाने के बाद सिंपल आपको वही एनिमेशन देना है जैसा कि हमने आपको बताया था। यहाँ पर भी हम आपको बता दे रहे हैं, लेटर बाय लेटर के नीचे आपको मिल जाता है वाइप राइट का, तो सिंपल आप वाइप राइट एनिमेशन सेलेक्ट करें। उसके बाद इसका जो टाइमलाइन है इसे आपको 3.0 पर लेना है, जैसा कि हमने किया था और इसमें भी कर रहे हैं। उसके बाद फिर से आपको हैंड को सेलेक्ट लेना है, अपने फ़ोन के मीडिया ब्राउजर में जाना है, हैंड कैसे डाउनलोड करना है हमने आपको बता दिया है। तो सिंपल आप इस हैंड को क्लिक करें, सेलेक्ट करें। उसके बाद इसका साइज़ आप अपनी इच्छा अनुसार एडजस्ट करें। उसके बाद इसके टाइमलाइन कहाँ से स्टार्ट हो रही है उस पर आप जाएँ। इस तरीके से इसके मिड पॉइंट पर थोड़ा हम इसका साइज़ बड़ा कर लेते हैं इस तरीके से, और यहाँ से ये स्टार्ट हो रही है तो हम इसको एडजस्ट कर लेते हैं। उसके बाद सिंपल आपको इस तरीके से ड्रैग करना है और फिर से आपको इसको सेलेक्ट करना है और ये की वाली जो ऑप्शन आपको मिल रही है यहाँ पे इस पर आपको क्लिक करना है और इसको ड्रैग करना है जहाँ तक कि आपका टेक्स्ट इंड हो रहा है। तो हम इसे ड्रैग करते हैं, सीखे तक हमको लाना है, इसको सीखेंगे। तो यहाँ तक लाने के बाद आपको सिंपल इस हैंड को ड्रैग करके लाना है, जैसा कि हम यहाँ से ड्रैग कर रहे हैं। आपको सीधी लाइन में ड्रैग करना है, क्योंकि आप जिस तरीके से ड्रैग करेंगे वही एनिमेट होगा इसमें। तो हम इस तरीके से इसे ड्रैग किए और गे तक आए तो उसके बाद सिंपल आपको स्टिक मार्क पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपको जाना है इस एनिमेशन में, ओवरऑल एनिमेशन में, और यहाँ से एक ऑप्शन एनिमेशन आपको ले लेना है, जैसा कि हमने आपको बताया था फ्लोटिंग का। तो सिंपल आपको ले लेना है इस फ्लोटिंग को। उसके बाद थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है और ये जो फ्लोटिंग का एनिमेशन यहाँ पर दिख रहा है इसको आपको फिर से साइड आउट कर देना है, इस तरीके से नीचे चला जाए। उसके बाद अगर आप इसे प्ले करके देखते हैं तो कुछ इस तरीके से व्यू आएगा, जैसा कि हम यहाँ से आपको प्ले करके दिखा रहे हैं।
आप देख सकते हैं आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे इस तरीके से। उसके बाद फिर से अगर आगे इसमें ऐड करना चाहते हैं तो सिंपल आप इससे पहले कट आउट करें इस लेयर को, थोड़ा सा जो है इस ट्रिम वाले ऑप्शन पर जाएं, ट्रिम टू राइट पर कट करें। उसके बाद तो दोस्तों कुछ इसी तरह के प्रोसेस से आप और सारे टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं, जैसा कि हमने आपको पिछले सारे टेक्स्ट इसी तरीके से ऐड करके दिखाया। सेम तरीका से आप जितना टेक्स्ट चाहे उतना ऐड कर सकते हैं। हालांकि वीडियो हमने बहुत लंबा रिकॉर्ड किया था, लेकिन लोग ज़्यादा लंबा वीडियो देखना नहीं पसंद करते, इसलिए हम वीडियो को यहाँ से कट कर दे रहे हैं। अगर आप इस प्रोजेक्ट को अपने फाइल में सेव करना चाहते हैं तो सिंपल आपको कॉर्नर में एक एरो की तरह ऑप्शन दे रहा है, उस पर क्लिक करें, यानी कि एक्सपोर्ट पर क्लिक करें। उसके बाद आप अपने प्रोजेक्ट पर क्लिक करें और शेयर वाली आइकन पर क्लिक करके आप सेव टू गैलरी पर क्लिक करें। उसके बाद आप अपने इच्छा अनुसार जिस क्वालिटी में चाहे उस पर क्लिक करके आप इजीली आप अपने फ़ोन में शेयर या एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।